जय हिंद। जैसे यह खबर आई कि रूस ने आज यूक्रेन पर आक्रमण कर दिया, nifty तुरंत 500 अंक टूट गया और शाम होते होते nifty 812 अंकों की गिरावट के साथ आज nifty के सारे शेयर रेड निशान पर बंद हुए हैं। और चूंकि यह खबर वार से जुड़ी हुई है तो इसका असर दुनिया भर के शेयर मार्केटों पर देखने को मिला। दुनिया भर के तमाम बड़े इंडेक्सेस आज रेड निशान पर बंद हुए। रूस ने अपने यहाँ के इन्वेस्टर्स को लॉस से बचाने के लिए अपने Share market में trading बंद करा दी। आइए देखते हैं भारत का क्या हाल हुआ है आज, और अगर ऐसे ही कुछ दिन तक हुआ युद्ध चलता रहे तो हमें क्या नया स्ट्रेटजी अपनानी चाहिए, इस वीडियो में इसके बारे में बताऊंगा। सबसे पहले शुरुआत करते हैं nifty से। देखिए, nifty आज बंद हुआ है 815 अंकों की गिरावट के साथ सोलह हज़ार दो सौ सैंतालीस पर, जबकि nifty ओपन हुआ था सोलह हज़ार पाँच सौ अड़तालीस पर और इसने हाई भी लगाया सोलह हज़ार सात सौ पाँच का। लगा कि सब कुछ ठीक चलेगा, लेकिन nifty अपने कल के जो प्रीवियस क्लोजिंग था सत्रह हज़ार तिरसठ उसको भी टच नहीं कर पाया और यहाँ से देखेंगे तो आठ सौ पंद्रह अंक टूट कर सोलह हज़ार दो सौ सैंतालीस पर बंद हो गया। देखिए, nifty का रेजिस्टेंस लेवल है सोलह हज़ार आठ सौ। अगर यह अपने कल अपने सोलह हज़ार आठ सौ लेवल को, जो इसका अप ट्रेंड लेवल है, उसको पार कर जाता है तब माना जाता है nifty में कुछ तेजी आएगी। लेकिन अगर nifty और उठा कर सोलह हज़ार चार सौ के आसपास आ गया, जो इसका फर्स्ट सपोर्ट लेवल है, तब मानिए कि अब डेंजर जोन बढ़ते जा रहा है। और इसका जो सबसे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है एस टू वो है सोलह हज़ार दो सौ। अगर अपने सबसे स्ट्रॉन्ग लेवल सोलह हज़ार दो सौ को भी nifty तोड़ के नीचे चला जाता है तब समझिए कि भयानक अब क्रैश आने वाला। अभी market Crash नहीं हुआ, क्रैश शब्द का इस्तेमाल हम लोग अभी नहीं करेंगे। इसका जो बावन वीक का हाई है वो है अठारह हज़ार छः सौ चार, इसको याद रखिएगा। बावन वीक का जो इसका हाई है आठ सौ चार, इसके बारे में अभी बात करूंगा। फिलहाल सेंसेक्स के बारे में देखते हैं। बीएसई का सेंसेक्स आज बंद हुआ दो हज़ार सात सौ दो अंकों की गिरावट के साथ चौवन हज़ार पाँच सौ उनतीस पर, जबकि सेंसेक्स ओपन हुआ था पचपन हज़ार चार सौ अठारह पर और इसने पचपन हज़ार नौ सौ छियानवे करीब करीब छप्पन हज़ार का हाई भी लगाया। फिर एक बार लगा कि यह अपने जो प्रीवियस क्लोजिंग था सत्तावन हज़ार दो सौ बत्तीस इसको टच कर लेगा, लेकिन प्रीवियस क्लोज को अपने टच नहीं कर पाया। और यहाँ से देखेंगे तो दो हज़ार सात सौ दो अंकों की गिरावट के साथ आज चौवन हज़ार पाँच सौ उनतीस पर सेंसेक्स बंद हो गया। सेंसेक्स का जो रेजिस्टेंस लेवल है वो है पचपन हज़ार नौ सौ तीस। अगर अपने रेजिस्टेंस लेवल को पार कर जाता है तब इसमें थोड़ी बहुत तेजी देखने को मिल सकती है, लेकिन इसका उम्मीद कम है। और इसका सपोर्ट लेवल है चौवन हज़ार। चौवन हज़ार को तोड़कर अगर nifty नीचे आता है तब, सॉरी सेंसेक्स नीचे आता है तब इसमें माना जाएगा भयानक गिरावट आने के पूरे संभावना है। अभी डरने की कोई बात नहीं है उसे। इसका जो बावन वीक का हाई है वो है बासठ हज़ार दो सौ पैंतालीस। अब देखिए सेंसेक्स का बावन वीक का हाई और इसका बावन वीक का हाई, ये दोनों आप ध्यान से देख लीजिए। अब मैं बताता हूँ, देखिए अभी जो वार हो रहा है तो market डाउन गया है, इसको हम क्रैश नहीं कहेंगे। क्रैश कब कहेंगे यहाँ समझिए, जब nifty या सेंसेक्स अपने बावन वीक के हाई से बीस परसेंट टूट जाए या बीस परसेंट टूट कर डाउन चले जाएं, उसको तब हम क्रैश कहेंगे। अभी market Crash नहीं हुआ है, ये तो थोड़ी बहुत उथल पुथल होती रहते हैं market में news की वजह से, इससे हमें डरना घबराना नहीं है। हमें डरना कब है, जब ये दोनों अपने बावन वीक के हाई से टूट कर नीचे चले जाएंगे तब उसको क्रैश कहा जाएगा। हालांकि इसकी संभावना बहुत कम है। अब समझिए, वार इज नॉट परमानेंट. अभी जो युद्ध हो रहा है ना यह अस्थायी, हमेशा वार ही नहीं चलता रहेगा। इसलिए इससे अगर कोई डर के घबरा के Share market छोड़ के चला गया कि हमको लॉस हो गया, या बहुत सारे लोग को लॉस हुआ भी होगा, स्वाभाविक है, लेकिन इससे ये नहीं कि आप market छोड़कर भाग जाएं तब फिर कमा नहीं पाइएगा। दूसरा बात, अभी जो वार हो रहा है उसका सबसे सबसे ज़्यादा असर पड़ेगा स्मॉल कैप और मिड कैप stock पर। इसलिए अभी यह जो market गिर रहा है आपको कहीं ना कहीं मौका भी दे रहा है।
आप फोकस कीजिए क्वालिटी और लार्ज कैप stock पर, क्योंकि लार्ज कैप जो stock होते हैं ना वो बहुत कम टूटते हैं। टूटते भी हैं तो पेनी stock या स्मॉल कैप stock इतना नहीं टूटते हैं। हम लोग की आजकल हम देख रहे हैं जितने भी नए लोग Share market में आ रहे हैं उनका ज़्यादातर फोकस हो रहा है पेनी stock पर। देखिए पेनी stock ठीक है, पेनी stock को पोर्टफोलियो में रखिए, लेकिन सीमित मात्रा में रखिए। और अभी जो आप लोग अगर इंट्राडे trading करते हैं तो कुछ दिन इंट्राडे trading अवॉइड कीजिए, क्योंकि market जब डाउन जा रहा है तो ऐसे में इंट्राडे trading करने आपके लिए लॉस का सौदा साबित हो सकता है। और जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, खुश रहिए, मस्त रहिए, क्योंकि इतनी बड़ी दुनिया है ना, Share market को कहा जाता है news के और खबरों को बदौलत चलता है, तो सही बात है, news का असर पड़ता है Share market पर। लेकिन जब इतनी बड़ी दुनिया तो news रोज़ प्रतिदिन कुछ ना कुछ निकल कर आएगा ही, इसलिए डरिए घबराइए नहीं, खुश रहिए, मस्त रहिए और अपना फोकस कीजिए क्वालिटी stock पर, क्योंकि ये आपके जीवन में आगे लेकर जाएंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा। अगर मन में कोई सवाल है तो मुझसे पूछिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।